गोल बाजार श्रीगंगा नगर मेन मार्केट का एरिया देखे चलिए दोस्तों एक और पॉइंट आपको सिटी का हम विजिट करवाते हैं रिवाडी स्वीट चले दोस्तों तोड़ा सा एक पॉइंट और हम लोग विजिट करेंगे आगरा चाट का ना जो की सिटी का बहुत इस फेमस पॉइंट है कि दियर फ्रेंड्स अब थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं और गंगरनगर का एक और पॉइंट बहुत अच्छा सा पॉइंट आपको दिखाते हैं बहुत अ सभी दोस्तों को नमस्कार मैं गोर्डन स्टार्स चैनल से जेसी जुरा आप सभी का स्वागत करता हूँ प्रिये दोस्तों आज हम विजिट करें एक ऐसे शेहर की जिसको धान का कटोरा बोला जाता है राजस्तान का एक नियोजित शेहर शिरी गंगानगर जिला जिसको फसल के हिसाब से सर्वोतम माना जाता है यहां के सिधर साथे लोग और यहां के बड़े लिखे लोग बहुत आगे बढ़ते हुए बरतीत होते हैं तो आज हम इसी जिले के बारे में जानकारी लेंगे आपको पूरा इसके इतियास के बारे में बताएंगे कब यह जिला बना इसने बनाया और कैसे कैसे इसका विकास हुआ बहुत बहुत धन्यवाद राजस्थान राज्य का खोशाल वे सर्वाधिक क्रिशी उत्पादन देने वाला जिला शिरी गंगा नगर है क्या आप जानते हैं कि इसका प्राचिन नाम क्या था और शिरी गंगा नगर को बसाने का श्रे किसको जाता है जी हाँ दोस्तों जानिये इसका प्राचिन नाम रामू की धानी था जो बाद में राम नगर हुआ और 26 अक्टूबर 1927 में महाराजा गंगा सिंग्जी द्वारा इसे पैरिस की तर्ज पर बसाया गया था इस समय यह एक निर्जन स्थान था शिरी गंगा नगर में बरोर गाम में सिंधू गाटी सब्यता के अवशेश पाकिस्तान की सीमा के पास अनूपगड का किला अनूपगड से 11 किलोमेटर दूर लैला मजनू की मजार भारत पाक सीमा मात्र 45 किलोमेटर की दूरी पर है दोस्तों वकीलों के डिगी एच बलाक पी बलाक के डिगी इत्यादी बहुत से परसिद स्थान है यहां पर भारत का सबसे बड़ा आटो मोबाईल और एशिया का सबसे बड़ा यांतरिक किसान फारम है यहां पर परसिद वे बड़ा धारमिक बुड़ा जोहड का इत्यासिक गुर्दवारा है दोस्तो क्या आप ऐसे ही परसिद वे सुन्दर जिले को देखना चाहेंगे तो आईए हमारे साथ बने रहें वे आनंद लें राजस्थान के अन के कटोरे रूपी जिले शिरी गंगा नगर को करें दोस्तों अभी हम आपको विजिट करवाते हैं शिरी गंगा नगर के बस्टेंड को जो में बस्टेंड है आप देख सकते हैं केंदरिय बस्टेंड शिरी गंगा नगर इसके विजिट करेंगे हम लोग देटें तो अभी श्री गंगा नगर शेहर का एक और पॉइंट हम लोग विजिट करेंगे नहरू उद्यान नहरू पारक जो की बस्टेंड के विल्कुल पास में हैं और इसको हम लोग विजिट कर रहे हैं देखें सुबह का समय है और सब लोग इसको यूज करते हैं ब्लॉक एरिया का सबसे सुन्दर पार्क आप देख सकते हैं नहरू पार्क सुबह सुबह यूगा एक्सराइजीज और ये नहीं के किवल लीडी या कोई जैंट्स की बात है देखें सब यहां एक्सराइज करने के लिए सुबह से और शाम को भी इस तरह से यहां पर अपना स्वास्त है हेल्थ मेंटेन करने के लिए आते हैं पार्क में एक पूजा घर भी बनाया हुआ है जहां पर सत्संग बगएरा चलते रहते हैं सुबह शाम दोड़ों टाइम यहां पर किर्थन या सत्संग का कारेकरम होता रहता है देख सकते हैं अभी शुरू होने वाला है मुआ धर श्री गंगा नगर में मार्किट का एरिया देखे दीवाली की खूब डैकोरेशन हो रही है देखें दोस्तों एक बहुत पुरानी और प्रसिद जलेबी की दुकान है यहां पर पंड़िची जलेबी वाले जिनका जो है रोड़क इतना अच्छा होता है कि बहुत दूर दूर से यहां पर लोग आकर के जलेबी खाने के लिए या ले जाने के लिए आतो शिरी गंगा नगर का गांधी चौक आप देख सकते हैं बहुत सुन्दर सजाया हुआ और यह सब मेन मार्किट है आप लोग देखेंगे हमारे साथ आगे बढ़ेंगे देख सकते हैं इधर प्रिये दोस्तों स्टेशन के बिलकुल नियर में एक बहुत अच्छा राज जीरा इनका परसिद्ध है और इसको हम लोग विजिट करेंगे बहुत अच्छे से आप देखिए जो गंगा नगर का मशूर या कहना चाहिए जो परसिद्ध है यहां पर जीरा और इसकी वाराइटी बनाई जाती है तो हम लोग इसको भी देखते हैं देखें राज जीरा पर हम लोग हैं और इसमें आप देख सकते हैं कि बहुत अच्छे से और हम लोग ऑनर से भी बात करेंगे शिरी अनमोल जी हमारे साथ हैं जो इसके संचालक हैं अनमोल जी नमस्कार प्लीज आप थोड़ा बताएंगे कि कब से ये आपका जो राज जीरा का काम शुरू हुआ और इस स्टेज पर पहुंचने में कितने होगे हाँ जी हमारा वैसे इनी सो अठावल से हमारे दादा जी ने स्टार्ट किया था ये ब्रैंड जी तो प्लीज एक प्रिशन मेरा आप से और है कि आप बताएं कि आपके क्या क्या वराइटी और थोड़ा सा रेट भी आप बता देंगे बहुत अच्छी वराइटी हैं पहले केवल जीरा के नाम से आपका था और अब तो बहुत सी वराइटी हैं प्लीज आप बताएं दर्शकों को पहला ये जीरा जो आपका चलता है ठीक है जे जे बहुत अच्छा तो प्लीज इसका थोड़ा सा रेट बताएंगे अभी का करंट रेट पांट्र पर सेव करते हैं पांट्र प्लीज ओके और बताएं अच्छा जी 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 इसके नावा जेए ये मॉक्टेल ओके जी इसको पसंद कर देए जी आपके पास प्लेएंगे बहुत बढ़े हैं अच्छा ये ठंडाई बहुत बढ़े हैं जी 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 तो दर्श को देगे हैं हम लोगों ने आपको बहुत अच्छा एक सिटी का जो पॉइंट था और सबसे परसिद्ध यहां पर यही है जो राजी रा बहुत दूर दूर तक इनका जो प्रोड़क्ट है बनाया हुआ जाता है फरसिद्ध हैं और हमने बात की इनके ओनर से तो आगे बढ़ेंगे प्रिया दोस्तों हम लोग आपको राजस्थान ज्वेलर्स शिरी गंगा नगर और यह हम लोग आपको विजिट करवाते हैं थोड़ा से मिलवाएंगे इनके ओनर से सिस्टम कब से शुरू किया और इसको चलाने में आपको कोई क्या-क्या थोड़ा सा साथदानी रखनी पड़ती हैं तो प्लीज आप हमारे दोस्तों को बताईएगा जी हमें चौदा साल पहले चौदा साल पहले आपने शुरू किया इसको ठीक है तो इसमें थोड़ा साथ बताएंगे कि कहां से मेन आपका जो रहता है जो प्रोड़क्ट है आप कहीं दूसरी जगह से मगवाते हैं या आपका बाहर से आता है लोकल भी बनता है को डिली बोमे अमरी सर्व अच्छा वहीं से लाकर करके यहां पर आप करते हैं तो एक दर्शकों को थोड़ा सा मोटिवेशन के लिए बताएंगे अगर हम पहले की बात करें और आज की बात करें तो क्या डिफरेंस लगता है जिस तरह से बहुत पहले विश्वाश किया जाता था अभी सोने जैसे चीज़ पर जो की लगबग 80,000 के आस इसको बनाने के लिए आप क्या स्टैप लेते हैं प्लीज सुना तो अपने पैदा कर रखा है कि यहां पर आके ग्रहक आपसे सामान लेते हैं तो बहुत बहुत धन्यवाद आपका चैनल के साथ जूड़ने का समय देने का थैंक यू वरी मुद्ट चलिए दोस्तों एक और पॉइंट आपको सिटी का हम विजिट करवाते हैं रिवाडी स्वीट्स शिरी गंगानगर जिले में यह सबसे पुरानी दुकान है और इनके ओनर से भी हम लोग बात करेंगे आप देख रहे हैं कि हम खड़े हैं इस दु आप थोड़ा सा बताएं कि यह कितनी पुरानी यह करीब नाइंटी फिट्टी एट में जाला जी ने अपनी सॉटावन से आपकी यह दुकान चल रही है अपनी पुरानी कॉप है अब आला की मार्केट में हमारे से दुप्लिकेशी भी कापी होती हैं आपर रिवाडी स्व आपे बहुत बैटर है यह वी दो जादा प्रैपर करते हैं तो अभी मैं थोड़ा सा जानकरी लेना चाहरा हूं क्योंकि हम भी आपकी दुकान के बहुत लम्बे समय से गाराक रहे हुए हैं और मैं जानकरी चाहता हूँ कि वही टेस्ट और वही क्वालिटी इतने सालों से आपने मैंटेन की हुई है तो यह कैसे हो जाता है एक तरह से जादू आप कर रहे हैं तो आपकी लिमिटेट रहती है बिल्कुल पर हम जो क्वालिटी यूज़ करते हैं उसमें हमारी यह होता है कि हमें क्वालिटी अच्छी मिलने चाहिए दोई वर्थी बनाएगे चलिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका थैंक यू बैरी बॉक्त थोड़ास और आपको आगे ले जाते हैं और बहुत इंट्रेस्टिंग और बहुत अच्छी एक दुकान की विजिट करवाएंगे जहां पर 101 परकार की अचार मिलते हैं सुने में बड़ा अजीब लगता है कि 101 परकार की अचार कैसे हो सकते हैं इनके ओनर से भी हम लोग बात करेंगे और आप देख सकते हैं यह सब जो है आपको दिखाई दे रहा है और हमारे साथ जुड़े हुए हैं यहां के ओनर चरन जी जी इनसे भी हम लोग बाचित करें तो नबसकार चरन जी जी आप करपया थोड़ा बताएं के 101 परकार के दर्शकों के लिए आप थोड़ा बताएं के क्या-क्या ऐसा है कोई 5-10 चीजे बताएं के जो आपके मिलता है मैं जानता हूं कि यह बहुत पुराना आपका सिस्टम है बताएं प्लीज हमारा शोरूम जो एक्स्लूसिव शोरूम है स्पेशलिस्टीज का अचार ओल मोगें थीक है दो चीजे हैं यहां हमारे बाकि च्टोड आइटम जैसे अचार के मिल जाते हैं और हमारी फुदकी मैनुफेक्टरिंग है थीक है अब्बे जो हमारे बास वह सारे अमिसर से अपनी है चीक है , बाक बड़िया बठर है तो मतलब लगबख सारी वेराइटी आप यहां पर कवर कर लेते हैं कि जैसे पेशेंट पेशेंट को चाहिए बहां इतर उतर बागने की जूड़त रही है लसून को ग़राई इसका यूजकरते हैं तो यहां से ले सकते हैं आगरा चाट काना जो कि इस सिटी का बहुत फेमस पॉइंट है नाम इसका आगरा चाट सेंटर है और इनके ओनर से भी हम लोग बाचित करेंगे देखेंगे के और मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूँ कि ये इनकी शुरुआत एक ठेले से हुई थी और आज ये वाली और सामने की दो दो कान के मालिक हैं ये और हम इनके ओनर से भी बात करेंगे देखेंगे देखें के खचाकच बरी हुई है यहां पर जो है पूरा आप देख सकते हैं कि यहां पर हम इनके ओनर से बात करेंगे सर नमस्कार तो आप यहां के मालिक हैं आगरा चार्ट सेंटर के और मैं बहुत पुराने से जानता हूं कि इस स्टेज पर आप पहुंचे हैं तो प्लीज आप हमारे दर्शकों को बताएं कि कैसे और कब आप ने इसको शुरू किया और कहां के रहने वाले हैं मैं अमिश शर्मा वाले में आगरा से रहने वाला हूं सन 2002 के अंदर मैंने काम स्टार्ट किया था ठीक है अच्छा इसके बाद से बस लोगों तेश पसंदाता गया और बहुत स्टार्टिंग में स्टार्टिंग में बहुत मैंने से इसको जोड़ा तो मैं थोड़ा सा इसको रेक्टिफाई करूंगा के एक ठेले से शायद ये शुरूआत हुई थी क्या मैं सही हूं बिल्कुर ठ शॉप आमने सामने पूरी बड़ी मार्केट में मार्केट के अंदर आपके दो शॉप थीक है तो ऐसी स्टेज़ पर जो आपने ये टेस्ट मैंटेंड किया और पूरी सिटी में काफी दूर दूर से यहां पर आपके पास ग्रहात आते हैं तो ये थोड़ा सा बताएं कि कै आपने मेंटेंड कर रखा इसको ये हमने शुरू सी पापजी दे सीखा हुआ सारा काम जी तो उसी टैक्निक से चल रहे हैं अपने और उसी टैक्निक से काम हो रहा है तो डियर फ्रेंट्स अब थोड़ा सा और आगे बढ़ते हैं और गंगनगर का एक और पॉइंट बहुत अच्छा सा पॉइंट आपको दिखाते हैं बहुत पुरानी दुखान है यह ड्राइफ रूट्स की राजस्तान वेराइटी स्टोर के नाम से है जरा इसको हम लोग विजिट करते हैं तो हम लोग एंटर कर चुके हैं अंदर की दिरफ देखें बहुत सुंदर सा और बहुत तो सिस्टम आपका बहुत पुराना है हम लोग जानते हैं प्लेज आपका शुब नाम बता दें मेरा अमेत अगरवाल तो आप बादाम और मेन चार आइटम्स का रेट थोड़ा सा बता दें बादाम आजकल जो चल रहे हैं में अमरिकन बिकता है बिजार में जिसका रेट 700 रोस्टड में कोरी किस्ता बोल दें उसका पंदरा सो सिर्पे किलो आएगा तो अगरवाल साब यह थोड़ा साइड में मैं देख रहा हूं कुछ पैकिंग का है जरा प्लीज आप थोड़ा और कस्ट देंगे आपको तो यह थोड़ा थोड़ा आप इनका भी रेट बता दे क्योंकि दरशक देखेंगे किस तरह का रेट है तो जनकारी मिलेगी इसमें पैकिंग में कहा है यह मारा दोसौसी पर से स्टार्टिंग होता है जी दोसौसी के बड़ता जाएगा रेट बढ़ता जाएगा ओके दोसौसी से लेके आप 2100 में तक हैंपर हमसे ले सकते हो ठीक है तो अगरवल साब आपका बहुत बहुत धन्यावाद सब्सक्राइब हम लोगों की जानकारी में हैं कि आपने बहुत जीरो लेवल से शुरू किया और आज इस पोजिशन में हैं कि आपके कई त्रह के काम आप मैनेज करते हैं तो प्लीज शॉट में बताएं कि क्या क्या भी आपका काम है और कहां से शुरू किया है हमने सन दो या तीन से ये जनल स्टोर और बीपी सेलून का काम स्टार्ट किया था जी इसमें सेलून मेरी मिसिज चलाती है ठीक है ठीक है तो हमने दो या तीन से ये स्टार्ट किया एक किराए की दुकान से तो हमने साथ साल किरा और दो जर छे से हम इसी बीचों बीच हम योगा से भी जुड़ गए थे राम देव जीर से परभावित होका इड में एक बोर्ड मैं देख रहा था जरा इसके बारे में थोड़ा बताएं कि यह किस से संबंदित है यह हमने कांसे थेरफी स्टार्ड की है जी तो यह कांसे थे पैरों के दवारा से मसाज किया जाता है अच्छा पैर को यह रखेंगे और यह आप उसको सर्कुलेट करेंगे जी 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 बहुत वर्या जी बोड़ी के अंदर जितने वी अपने टॉक्सिन्स वगएरा होते हैं तो यह कांसे थाली उसको बहार निकाल देती है इसमें म दोस्तों अभी एक पॉइंट और विजिट करते हैं योग दिविय मंदेट श्री गंगा नगर सुखाडिया सरकिल श्री गंगा नगर यह चौक है और इससे आगे बढ़ेंगे तो प्रिये दोस्तों देखो यह हम सिटी के तरफ जारे हैं और बिल्कुल सामने ज्वाहर नगर रोड और इसी साइड में जाएंगे तो हन्मानगर्ड शूरतगर्ड डेली यह सब रोड यह कनेक्टेड है यही से जाती हैं सभी पसे और प्राइविट वीकल शहीद आजम बगत सिंग चौक देखें दश्कों हम लोग खड़े हैं यहां बगत सिंग चौक पर और इससे आगे की तरफ हम लोग चलेंगे यह चुराया है और आप देख सकते हैं इस साइड में यह में मार्केट की तरफ जाती है रोड और अगर हम इस साइड में लेफ्ट साइड में बात करें तो यह महराजा गंगा सिंग चौक की तरफ रोड जा रही है और इसके भी लेफ्ट साइड में बात करें तो यह स्टॉपेज है बस टॉपेज की तरफ यह रोड जाती है वहां से प्राइवेट बसिज चलती है तो अब हम लोग आगे चलेंगे शेहिद आजम भगह सिंग चौक से अग toca महाराजा गंगा सिंग चौक की तरफ डेकर हैं फ्रियए दोस्थों में आगे हम लोग चल रहे हैं यह पूर कल्यट्रेटकश की भवन है इसमें सब ऑफिसीज हैं और इसी से हम लोग आगे पड़ रहे हैं प्रिये दोस्तों हम लोग अब खड़े हैं महाराजा गंगा सिंग चौकपर और जिनको श्रे जाता है श्री गंगानगर डिस्टिक्ट यह बसाने का और आप लोग जान रहे हैं देख रहे हैं यह अगर अपन बात करें तो यह सारा इस साइड में आफिसीज हैं परशाशनिक आफिसीज और सामने अगर हम देखें तो इधर नगर परशित की बिल्डिंग है और अगर हम बात करें तो यह इधर महाराजा गंगा सिंग चौक बोला जाता है और इसमें आप देख रहे हैं अ झाल झाल चाल यह दोस्तों अभी हम लोग विजिट कर रहे हैं शिरी गंगानगर सिटी की में सब्जी मंडी दोस्तों बहुत अच्छा उत्पाकन होता है सब्जी की बात हो चाहिए किसी और फसल की बात हो लेकिन देखें यहां पर बोली लग रही है सब्जी की जो होल से लड़ हैं वो सब यहां पर मौजूद हैं और आप देख सकते हैं चारों तरफ सब्जियां ही सब्जियां हैं उसके बाद में तो प्रिये दोस्तों जैसा की आपको बताया गया के श्री गंगा नगर सर्वादिक फसल देने वाला डिस्टिक है राज्यस्तान राज्यका तो चलिए हम लोग अब देखेंगे यहां की धान मंडी कैसी है और कैसे कैसे यहां पर काम होता है अभी एक्चुली फसल का समय नहीं है लेकिन फिर भी आपको बहुत अच्छे से हम यह दिखाना चाहेंगे के धान मंडी किस तरह की यहां की है और इसके साथ साथ हम लोग एक मोटिवेशन के लिए एक गुल्डन स्टार के रूप में किसी व्यक्ति को भी आपको मिलवाना चाहेंगे कि वो यहां पर काफी लंबे समय से जुड़े हुए हैं तो जड़ा देखें सामने आपको धान मंडी दिखाई दे रही है अभी फसल का समय नहीं है लेकिन कुछ आपको आइडिया हो जाएगा यहां पर देखें यह खूप सारे शेड लगे हुए हैं और देखें चलिए आपको दिखाते हैं किस तरह से यहां पर कार्य होता है दूर तक अगर आप देखें तो वो खूब सारे शेड हैं उन सभी शेड के नीचे यहां पर दान और यह जो भी फसलें कट करके आती हैं यह सब कलेक्ट हो करके आगे डिस्टिब्यूट होती है आप देखें और इस साइड में भी थोड़ा काम चल रहा है इस शेड के नीचे देखें आपको खूब सारी बोरियां बैक्स दिखाई दे रहे होंगे यह सब फसल के भरे हुए हैं और आगे थोड़ा बढ़ेंगे दोस्तों जरा हम लोग दान मंडी के बाद में यहां एक आपको खाद बीज और कीट नाशक दवाईयों के विकरेता इनसे में मिलवाते हैं शिरिमान सोन सिंग जी इसके ओनर है और देखें हमारे पास जो है पूरा इनका अच्छा सिस्टम है और काफी पुरानी हमारी यह शॉप है देखें के हम लोग देख रहे हैं के होलसेल का भी काम रहता और इधर भी दवाईयों का भी इटनाशक बीज और यह सब काम तो हम मिलवाते हैं आपको सौन सिंग जी से भी यह में दानमंडी में है और पूरा अच्छा सा इनका काम है आप देखें हम आपको इन से इसलिए मोटिवेशन के लिए मिलवाना चाहरे थे के एक ऐसा व्यक्ति जो बहुत अच्छे से वर्क करके अपनी मेहनत के बेस पर आगे बढ़े हैं यह हैं श्रिमान सौन सिंग जो राजी थेंक यू बरी बाड़ देखें श्री गंगानगर का एक और बेस्ट पॉइंट आपको दिखा रहे हैं रिद्धी सिद्धी जहां पर रेजिदेंशल फ्लैट्स हैं बहुत अच्छी सी मार्किट है मॉल है यह सब जानकर यह आप लोग देखें कर द लोग है झाल झाल झाल